तो आज हम लोग जा रहे हैं कहां जा रहे हैं इसलिए ब्लॉग बनाने जा रहे हैं लगनों का सबसे बड़ा बजार चुर बजार के नाब जानते हैं तो वहां पहुंचने के बाद आपको आकर टोटल एक्सक्रोज करोंगा तब तक के लिए बाइब तो अब जो टाइम में सुभा का चार बज़ रहा है तो काफी अंधेरा लग रहे हैं तो बाइसाब का चार बज़े सुभा ही तेल खतम हो गया है सब्सक्राइब नेंद में तो नहीं होना यार तो गाई साइनली हम लोग पहुंच चुके हैं संदे मार्केट मतलब कीचो और वजार तो चलिए तो गाई यहां पर आपको पार्किंग की पिजगा मिल जाएगी सुभा सुभा आने के बाद कोई दिक्कत नहीं है गाड़ी यहां पर आप लगा सकते हैं कि फिलाल अभी ज्यादा दुकाने तो लगी नहीं है इसेडी मिलता है ना कि इतने का पूछो कि साड़े पंद्राजार वाली कौन सी और वो दोनो जाजा कुछ ज्यादा सस्ता ही नहीं बता रहे हो अभी तो दुकान लगना चालू है ना एक दुकान इसलिए रेट ज्यादा बता रहे हुए तो वाई साब यहां आके थोड़ा पोपट हो गया क्योंकि हम लोग सोचे थे कि चार बज़े मतलब कि यहां पर मार्केट लग जाती है लेकिन अभी टाइम हो रहा है इच्छे तो अभी अच्छी तरह से मार्केट नहीं लगाए अभी हम लोग पार्किंग वाली जगह पे हैं आपको यह बैकराउन दिखाई दे रहा है यह पार्किंग की जगह यहां पर एक छोटा सा पार्क भी बना दिया गया है उसमें आप तहल सकते हैं सोचाले बाद हर चीछी बहुस्ता यहां कर दिया गया है काफी हद तक दुकाने लग गई हैं साथ में जोला लेकर हमारे पर्दून भाई टहल लें तो गएट चलिए आगे और इस चुर्बदार में देखते हैं कौन कौन सी कितने सच्टे में सवाल मिलती है आपको बताता रहूंगा तब तक के लिए वीडियो में बने रहें कितने आपनाइगा भाई सब बता रहें सो रुपे की चारसुछ मिल जाएगी काफी सस्ता है बाई मिल जाएगे सब समान तो गाई यहां पे कोई भी ऐसा समान नहीं है जो कि आपको ना मिले घर में जितने सारे यूज होने वाले समान होते हैं और समान यहां पे आपको मिल जाएंगे वो भी काफी सस्ते में कि यहां पे आपको यह सब चीजें देखनों कि मिल जाएंगे हकोड़ी पेचकस पिलास तोटल मतलत की गराज वराज इतने भी चोटल है सब मिल जाएंगे तो गाईज यहां पे आपको ग्रिल यूरिल का सामने दिखाई दे रहा है जंजिर ले लो जिसको बादने लोहा लकड़ है यार कपड़े वाला घर ही था सक्या तो गाईज यह देखो कितना पुराना सिक्का है कौन सी जमाने का है फोटलो तो भाई यहां पे आपको पुराने पुराने सिक्के भी मिल जाएंगे बढूब सब बताये करते हैं पुराने सिक्के चलाते हैं तो ut if भी रहा है इस तरह का मार्केट देखने को मिला नहीं फन्डी के म airflow में अकसर कुछ ज्यादा समाने करे दो झाल झाल